माटन बिर्यानी क्या लगू कता यह उति हैं दोस्तों जो सीधी होती है जाली ऑपी की माफिकகा तो यह लगू कता भी उसी श्रेड़ी में आती है माटन बिर्यानी मैं राजीव शjust roommate story writer story tailor काली शुन करता हूँ कुमार साब धनाड़े बेखती थे जवान थे पैसे कि कमीनी थी यहां तक की गल्फ्रेंड्स की भी कमीनी थी शादी शुदा थे लेकिन गल्फ्रेंड्स का शौक था अब एक तो धनाड़े उपर से कट काथे भी उपर वाले ने अच्छी दे रखी थी परस्नलेटी भी गजब की थी तो गल्फ्रेंड्स की डेपार्टमेंट पर लखी माने जाते थे दोस्तों में रश्क होता था उनको लेकर के लेकिन कभी-कभी गल्फ्रेंड्स बहुत महंगा सौधा सावित होती है जैसा कुमार साब को पता लगा वह यह कि उनकी गल्फ्रेंड्स ने आके बताया कि कि मैं तुमारे बच्चे की माँ बनने वाली हूं कुमार साम ने बहुत समझ है लेकिन उससों समझ है और यहां तक की धंकी देढली कि मैं तुमारी सब पोल खोल दूँगी तुमार जा तकपर बयोगा थां पातिशन काम कर आप करीत हैं ठया तक ट्रबावरी टीएद़ टाउन करतीकि तरसा टैट फपली चाम करते हैं यह कंसे स्वेल केड्य कर छोगों, तो ऐतो वो तुम भष्ले को जरए और तक व थारा साल का नहीं हो जाएगा उसको भी सपोर्थ हो तो अब लड़की सोचती है कि चलो यह करके देख लेते हैं तो कहती है कि लेकिन मैं तुम्हें बताऊंगी कैसे कैसे होगा कैसे होगा तुम सिर्फ मुझे पोस्कार्ड लेग देना और पोस्कार्ड बेज देना मेरे पते पर और पोस्कार्ड पोस्कार्ड के पीछे लेग देना मदन भी देना मैं समझ जाओंगा और मैं तुम्हारे को जो है पैसे मैं से भेज दूँआ है अब होता क्या है कि नौ मेने कुजर जाते हैं एक दिन घर पर आते कुमार साथ दीवी कहती है डालिंग यार बड़ा अजीव सा पोस्काड आ है तुम्हारे लिए नेपाल से पोस्काड तो वह पोस्काड देखते हैं और अब तो जब पढ़ने के बाद घर जाते हैं पोस्काड से उच्रेक जाता है भी वी पोस्काड देखती है पढ़ती है दुम्हार शमय में नहीं आता पोस्काड में लिखा था मतन मेरिया नि मतन मेरिया नि दो मीट बाल समय एक दिना अब राहता ज्यादा भीजना दोस्तों उम्मीद करता हूं कि कहानिया अपको पसंद रही होगी और मेरे चैनल रश झालेवा.